Hello everyone, my name is Saksham Mahajan. स्वागत करता हूं आपका एक ब्रांड न्यू वीडियो में। तो यार इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली बात कर रहे होंगे Maharishi Markandeshwar University के Pharmacy Department के बारे में। तो यार अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जिसको फार्मेसी के रिलेटेड फीस स्ट्रक्चर के बारे में जानना है, फैकल्टी मेंबर्स के बारे में जानना है, लैब्स में एक्सपेरिमेंट्स होते हैं या फिर नहीं होते हैं, और मोर इंपॉर्टेंटली कि क्या आपको mmu से फार्मेसी को परस्यू करना चाहिए या फिर नहीं, और क्या mmu एक अच्छा ऑप्शन है बाकी यूनिवर्सिटीज़ के कंपेरिजन में फार्मेसी के लिए, तो यार आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि इन सब क्वेश्चंस के डाउट आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। यार एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि मैं Maharishi Markandeshwar University में ना सिविल इंजीनियरिंग का एक फाइनल ईयर स्टूडेंट हूँ, ठीक है। तो ये फार्मेसी के रिलेटेड जितने भी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ ना, तो ये मेरे वर्ड्स नहीं है, ये मैंने आप ही के सीनियर से पूछे हुए हैं जो इस यूनिवर्सिटी से पास आउट हो चुके हैं, ठीक है, ताकि आपको एक ऑनेस्ट रिव्यू मिल जाए Pharmacy Department के बारे में। तो चलो चलते हैं स्क्रीन पे। तो यार पहले हम बी फार्म के फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे। तो जो ये इसका ड्यूरेशन रहेगा वो रहेगा चार सालों का। तो जो तुम्हारी फर्स्ट ईयर की फीस रहेगी वो रहेगी one lakh eleven thousand and five hundred rupees. जो तुम्हारी सेकंड ईयर की फीस होगी वो रहेगी one lakh thirteen thousand six hundred and sixty rupees. जो तुम्हारी थर्ड ईयर की फीस होगी वो रहेगी one lakh twenty thousand two hundred and fifty one rupees. और जो तुम्हारी फोर्थ ईयर की फीस होगी वो रहेगी one lakh twenty seven thousand three hundred and four rupees. तो हम ये चीज़ कह सकते हैं कि जो तुम्हारा टोटल ट्यूशन फीस का खर्चा आएगा ना चार सालों का बी फार्मा के कोर्स के लिए mmu में, तो वो आएगा four lakh seventy two thousand seven hundred and fifteen rupees. तो यार अब हम बात करेंगे pharm.d course के बारे में। तो यार जो इसकी ड्यूरेशन रहेगी वो रहेगी छः सालों की, जहां पर जो तुम्हारी पाँच साल होंगे तो वो तुम्हारी क्लासेस वगैरह चला करेंगी और प्रैक्टिकल वर्क रहेगा, लेकिन जो तुम्हारा एक साल होगा वो रहेगा सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा इंटर्नशिप का। तो अगर इसके फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो यार जो तुम्हारी फर्स्ट ईयर की फीस होगी वो रहेगी one lakh forty three thousand five hundred rupees. जो तुम्हारा सेकंड ईयर होगा उसकी फीस रहेगी one lakh forty seven thousand five hundred and fifty rupees. Third year की फीस रहेगी one lakh fifty six thousand one hundred and sixty four rupees. Fourth year की फीस रहेगी one lakh sixty five thousand three hundred and eighty rupees. Fifth year की रहेगी one lakh seventy five thousand two hundred and forty two rupees. और जो सिक्स्थ ईयर होगा यानी कि जो तुम्हारा इंटर्नशिप वाला साल होगा उसकी रहेगी one lakh eighty five thousand seven hundred and ninety rupees. तो यार जो तुम्हारी छः सालों की pharm.d के कोर्स के लिए पूरा ट्यूशन फी का खर्चा आएगा ना वो आएगा nine lakh seventy three thousand six hundred and twenty eight rupees. तो यार एक और चीज़ मेंशन कर देना चाहता हूँ कि ये जो मैंने दो कोर्सेज के आपको फीस स्ट्रक्चर के बारे में बताया ना, तो ये सिर्फ और सिर्फ ट्यूशन और अकेडमिक फीस है। तो इसके अंदर किसी भी तरीके के हॉस्टल चार्जेस और मेस चार्जेस इंक्लूडेड नहीं है। अगर आप उनके बारे में जानना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिखा हुआ है, आप जाके पढ़ सकते हो। तो यार फार्मेसी क्या एक अच्छा ऑप्शन है? तो आपके सीनियर्स का ये कहना है, यस फार्मेसी एक अच्छा ऑप्शन है if you are really into drug stuff only and further want to pursue in drug research and safety stuff. तो इनका ये कहना है कि यार फार्मेसी एक बहुत ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है अगर आपका शुरू से ही इंटरेस्ट है ड्रग्स वगैरह के बारे में पढ़ने के लिए, नॉट वो वाले ड्रग्स जिसका मतलब गांजा वगैरह वो वाले नहीं, बट मेडिसिन वगैरह के अंदर अगर तुम्हारा इंटरेस्ट है तो फार्मेसी एक बहुत ज़्यादा अच्छा ऑप्शन हो सकता है तुम्हारे लिए।
And further more यार अगर आप परस्यू करना चाहते हो ड्रग रिसर्च के अंदर और सेफ्टी स्टफ के अंदर, तो फार्मेसी एक आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है। Because sometimes when doctor get confused which drug to give or any alternative they need, that time you as a pharmacist can control that thing, and little bit with this you can take care of your family and closed one with drug consultations. तो ये कहते हैं यार कि जब किसी डॉक्टर्स को ये चीज़ के बारे में समझ नहीं आता या फिर वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि एक पेशेंट को किस तरीके का ड्रग दिया जाए, यानी कि किस तरीके की दवाई दी जाए, या फिर उस दवाई अगर वो नहीं है उसकी जगह पर ऑल्टरनेटिव क्या किया जाए, तो वहाँ पर तुम एज अ फार्मासिस्ट अपना रोल प्ले करते हो और वहां पर तुम उस पेशेंट का ध्यान रख सकते हो। मोर इंपॉर्टेंटली यार अगर तुमने फार्मेसी का कोर्स किया हुआ है तो ऑब्वियस ही बात है कि तुम डॉक्टर में ही गिने जाओगे। तो यहाँ पर इन्होंने एक और पॉइंट मेंशन किया हुआ है कि तुम अपने फैमिली मेंबर्स का और जो क्लोज्ड वंस है उनको भी तुम ड्रग कंसल्टेशंस दे सकते हो कि तुम्हें ये दवाई लेनी चाहिए या फिर ये दवाई नहीं लेनी चाहिए। तो यार अब हम बात करेंगे कि क्या फार्मेसी को परस्यू करना वो भी महर्षि मार्कंडेश्वर यूनिवर्सिटी से एक अच्छा ऑप्शन है या फिर नहीं। तो ये आप ही के सीनियर्स ने यहाँ पर लिखा हुआ है, येस mmu एक अच्छा ऑप्शन है। अगर सबसे पहले पॉइंट की बात करें कि कोई गवर्नमेंट कॉलेज में ना जाएं due to some reasons, this college give you good campus connection to some tourist places nearby, all facilities are available like labs, animal experiments, training under tertiary care hospital. तो यार यहाँ पर इनका ये कहना है कि यार हर एक तरीके की फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, कि लैब्स भी हर एक अवेलेबल हैं, एनिमल एक्सपेरिमेंट्स भी होते रहते हैं और ट्रेनिंग भी आपकी टर्शियरी केयर हॉस्पिटल के अंदर करवाई जाती है। तो यार एक क्वेश्चन जो हर एक फ्रेशर के दिमाग में होता है, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट और किसी भी ब्रांच में जा रहा हो, वो ये होता है कि भैया बाकी सब तो ठीक है लेकिन हमें ये चीज़ बताओ कि प्लेसमेंट मिलेगी कि नहीं मिलेगी कॉलेज खत्म होने के बाद। तो यार प्लेसमेंट्स के रिलेटेड आपके सीनियर्स का ये कहना है, यस प्लेसमेंट्स होती हैं, बस अपनी नॉलेज अच्छी रखना, be more into practical world along with theory portion. Companies कौन सी कौन सी आती हैं, जैसे Mankind, Apsar life sciences, Nestle, doctor Reddy जैसी काफ़ी कंपनीज आती रहती हैं। तो यार I hope इस आंसर से आपको बहुत ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिल गई होगी कि कंपनीज आती हैं, आपके प्लेसमेंट के चांसेस बढ़ जाएंगे। यार अब हम बात करेंगे कि आप ही के सीनियर्स जो pharmacy department से पास आउट हुए हैं वो फार्मेसी जूनियर्स को, यानी कि जो अपनी फार्मेसी की इस साल अपनी जर्नी शुरुआत करने वाले हैं महर्षि मार्कंडेश्वर यूनिवर्सिटी से, वो आप सभी को क्या एडवाइस देना चाहते हैं आने वाले सालों के लिए। सब चीज़ें करो यार, लिमिट ध्यान में रखना अपनी कि घर वालों को कोई परेशानी ना हो, और सबसे बड़ी चीज़ प्लान करके चलो, अगर कुछ नहीं होता है तो कोई ना, नॉलेज रखना अपने कोर्स की, this will provide you respect, that's the main thing. तो यार इन्होंने कहा हुआ है कि टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है, आप हर एक चीज़ को एक्सप्लोर करो लेकिन अपनी लिमिट ज़रूर ध्यान में रखना। एंड मोर इंपॉर्टेंटली यार अपने कोर्स को ना सिर्फ ऐसे रट्टा मार के मत निकाल देना, फार्मेसी वाले प्रैक्टिकल वर्ल्ड में ज़्यादा घुसने की कोशिश करना, थ्योरी वाले पार्ट को भी समझना लेकिन प्रैक्टिकल चीज़ों को ज़्यादा करने की कोशिश करना, जिसकी वजह से आपको एक्चुअली में अगर कोई फार्मेसी के रिलेटेड डिग्री के बाद अगर कोई क्वेश्चन पूछेगा तो आप उसको सही जवाब दे सकते हो। अगर रट्टा वगैरह मारोगे तो यार वो तुम्हें सिर्फ एग्जाम्स वगैरह पास करवा सकता है, लेकिन एक्चुअल वर्ल्ड में, प्रैक्टिकल वर्ल्ड में तुम्हें वो चीज़ कहीं पर भी काम नहीं आएगी। नॉलेज रखना ताकि सब लोग डिग्री के बाद भी खत्म होने के बाद आपकी इज्जत करें। बाकी यार आपके सीनियर्स ने mmu से रिलेटेड कुछ और चीज़ें भी बताई हुई हैं कि क्या आपको mmu से परस्यू करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। कल्चरल एक्टिविटी काफ़ी हद तक इंक्रीज हुई है as compare to previous year feedback. Greenery बहुत अच्छी है, fun environment, good reputation day by day, rest is your choice. तो यार अगर इन वर्ड्स को सिंपल वे में कंक्लूड किया जाए ना, तो आपके सीनियर्स का ये कहना है कि तो जो कॉलेज की रेपुटेशन है ना, और मोर इंपॉर्टेंटली जो आपकी डिग्री की रेपुटेशन होगी वो हर साल बढ़ती जा रही है। अब अगर ये चीज़ आपको नहीं पता तो मैं मेंशन कर देना चाहता हूँ कि पिछले ही साल हमारे कॉलेज को नैक की तरफ से ए प्लस प्लस ग्रेड की अपग्रेडेशन मिलती है, तो जो आने वाले टाइम में नए फ्रेशर्स को ना बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाला है, क्योंकि कॉलेज की रेपुटेशन का सवाल है और आने वाले टाइम में यार प्लेसमेंट्स भी ज़्यादा होंगी और बच्चे प्लेस्ड भी ज़्यादा हुआ करेंगे। तो यार अगर आप एक फ्रेशर हो और mmu से कोई भी डिपार्टमेंट परस्यू कर रहे हो, आने वाले टाइम में आपके लिए ज़रूर फ़ायदा होगा। तो I hope यार इसी के साथ आपको pharmacy department के रिलेटेड हर एक चीज़ क्लियर हो गई होगी। यार अगर मैं अपना सजेशन दूँ कि क्या तुम्हें फार्मेसी mmu से परस्यू करनी चाहिए या फिर किसी और कॉलेज से करनी चाहिए, तो यार मेरे लिए ना कॉलेज में पढ़ाई उतनी ज़्यादा मैटर नहीं करती थी जब मैंने कॉलेज को ज्वाइन किया था, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ लाइफ में एक्सपीरियंसेस के लिए जीता हूँ, मेरे लिए पढ़ाई उतनी ज़्यादा मैटर नहीं करती है। ठीक है, ये मेरा कहना है। अब ये चीज़ शायद से तुम्हारे लिए अलग हो सकती है, तुम्हारे लिए पढ़ाई ज़्यादा मैटर करती हो, राइट। तो मेरे लिए अगर मैं आज से तीन साल पहले मेरे पास एक ऑप्शन होता कि अगर मैं कॉलेज को चूज़ करने के लिए जा रहा होता ना, तो मैं हर एक कॉलेज को जाके विजिट करता और मैं वहाँ पर देखता कि किस कॉलेज की कैंपस लाइफ मुझे अच्छी लग रही है, और मैं जाकर उस कॉलेज के बारे में या फिर डिग्री के बारे में जाकर टीचर्स वगैरह से नहीं पूछता, मैं स्टूडेंट से जाकर पूछता। तो यार अगर आप लेना चाहते हो ना तो यार mmu एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, लेकिन मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपके दिमाग में अभी भी कुछ डाउट्स है ना कॉलेजेस को लेकर, तो जो जो भी कॉलेजेस तुम्हारे दिमाग में आ रहे हैं ना, एक बार टाइम निकालो एक दो हफ्ते का और खुद जाकर उन कॉलेजेस को विजिट करो और उनके बच्चों से पूछो उन डिपार्टमेंट्स के बारे में, वो तुम्हें एक ऑनेस्ट फीडबैक दे पाएंगे। अब मैंने महर्षि मार्कंडेश्वर यूनिवर्सिटी के बारे में बता दिया, राइट, लेकिन बाकी यूनिवर्सिटीज़ के बारे में मुझे नहीं पता है, इसीलिए अगर तुम एक बार खुद विजिट करोगे अपनी कॉलेज लाइफ की शुरुआत करने से पहले तो तुम्हें एक अच्छा आइडिया मिल जाएगा। टिल then यार अगर आपके और कुछ डाउट्स हैं महर्षि मार्कंडेश्वर यूनिवर्सिटी के रिलेटेड तो यार आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, मैं आपको वीडियोस के थ्रू रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। एंड मोर इंपॉर्टेंटली यार अगर आपको कॉलेज लाइफ के रिलेटेड कुछ और जानना है तो जितने भी मेरे एक्सपीरियंसेस हैं या फिर मेरे दोस्तों के एक्सपीरियंसेस हैं, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा वीडियोस के थ्रू। अगर आप महर्षि मार्कंडेश्वर यूनिवर्सिटी के बारे में और जानना चाहते हो तो यार डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हो, मैंने बाकी डिपार्टमेंट्स के ऊपर बहुत ज़्यादा डिटेल्स वीडियो बनाए हुए हैं, आप जाके चेक कर सकते हो। टिल then यार अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आया, अगर आपको वैल्यू मिली तो यार आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो। Till then I will see you all in the next video. Saksham Mahajan this side, peace.